JTC Holidays प्रस्तुत करता है Rajasthan bus package. Package seven nights और एट डेज का है। कवर किए गए डेस्टिनेशंस हैं Jodhpur Jaisalmer Bikaner Jaipur और रणथंभौर। गुजराती, पंजाबी और जैन भोजन। Two by two AC, non AC sleeper bus. प्रतिदिन एक पानी की बोतल प्रति सीट। hotel में ठहरें पर फैमिली। यात्रा के दौरान नाश्ता। यात्रा के दौरान दोपहर का भोजन। यात्रा के दौरान रात का भोजन। यात्रा के दौरान मिठाई। बस राजकोट से शाम पाँच बजे, सूरत से शाम पाँच बजे, बड़ौदा से रात आठ बजे और अहमदाबाद से रात दस बजे रवाना होगी। रात की यात्रा जोधपुर के रास्ते में। डे टू, जोधपुर के sightseeings. उमेद भवन पैलेस राजस्थान की विरासत का एक शानदार नमूना है और नए जोधपुर का प्रतीक है। तत्कालीन जोधपुर शाही परिवार का घर और वर्तमान में दुनिया का छठा सबसे बड़ा निजी आवास है। मेहरानगढ़ किला जोधपुर में 1200 एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ है। इसका निर्माण लगभग चौदह सौ उनसठ में राजपूत शासक राव जोधा द्वारा किया गया था। रात्रि रोकान जोधपुर में। डे थ्री, जोधपुर से जैसलमेर के रास्ते के sightseeings. रामदेवरा मंदिर राजस्थान के लोक देवता बाबा रामदेवजी का एक पवित्र मंदिर है। यह जोधपुर से जैसलमेर रोड पर पोखरण से 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। अपने रेत के टीलों के लिए प्रसिद्ध खुरी राजस्थान में जैसलमेर से लगभग 50 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में एक छोटा सा गांव है। खुरी में कम भीड़ होती है और यह अधिक सुखद अनुभव प्रदान करता है। ऊंट सफारी रेगिस्तानी क्षेत्रों की खोज करने का एक सही तरीका है, विशेष रूप से राजस्थान जैसे ऐतिहासिक और सांस्कृतिक रूप से समृद्ध क्षेत्र। घूमर राजस्थान का पारंपरिक लोक नृत्य है। यह भील जनजाति थी जिसने इसे देवी सरस्वती की पूजा के लिए किया था, जिसे बाद में अन्य राजस्थानी समुदायों ने अपनाया था। कैंप फायर एक कैंप की जगह में लगी आग है जो खाना पकाने के लिए प्रकाश और गर्मी और गर्मी प्रदान करती है। कैंप फायर कैंपिंग की एक लोकप्रिय विशेषता है। रात्रि रोकान जैसलमेर के टेंट में। डे फोर, जैसलमेर के sightseeings. जैसलमेर का किला जैसलमेर शहर में स्थित है। यह दुनिया के बहुत कम जीवित किलों में से एक माना जाता है, क्योंकि पुराने शहर की लगभग एक चौथाई आबादी अभी भी किले के भीतर रहती है। पटवों की हवेली जैसलमेर में पांच बड़ी हवेलियों का समूह है। गुमान चंद पटवा द्वारा 1805 में निर्मित पहली हवेली को पूरा करने में श्रमिकों को लगभग 55 वर्ष लगे। लोधुरवा जैन मंदिर राजस्थान के जैसलमेर जिले के लोधरुवा गांव में स्थित एक जैन मंदिर है।
गडीसर झील जैसलमेर जिले में स्थित है। इसे जैसलमेर के संस्थापक राजा रावल जैसल ने ग्यारह सौ छप्पन ई में बनवाया था। sightseeing पूरी करने के बाद बीकानेर के लिए प्रस्थान। रात्रि रोकान बीकानेर में। डे फाइव बीकानेर के sightseeing. बीकानेर एक ऐसा शहर है जिसका निर्माण स्वयं एक विशाल किले के चारों ओर किया गया है। शहर और उसके आसपास के किले भव्य दर्शनीय स्थल बनाते हैं। करणी माता मंदिर बीकानेर से 30 किलोमीटर दूर दाशनोक में करणी माता को समर्पित एक हिंदू मंदिर है। इसे चूहों का मंदिर भी कहा जाता है। मंदिर लगभग पच्चीस हजार काले चूहों और कुछ सफेद चूहों के लिए प्रसिद्ध है जो जीवित रहते हैं। sightseeing पूरी करने के बाद जयपुर के लिए प्रस्थान। रात्रि रोकान जयपुर में। डे सिक्स जयपुर के sightseeing. आमेर का किला आमेर में स्थित एक किला है। आमेर शहर और आमेर का किला मूल रूप से राजा मान सिंह द्वारा बनाया गया था। बिरला मंदिर जयपुर में स्थित एक हिंदू मंदिर है और कई बिरला मंदिरों में से एक है। इसे उन्नीस सौ अट्ठासी में बिरला फाउंडेशन द्वारा बनाया गया था। कनक वृंदावन राजस्थान की राजधानी जयपुर में एक बगीचा है। ये अरावली पहाड़ियों से घिरी घाटी में बना है और नाहरगढ़ पहाड़ी के तल पर आमेर किले के रास्ते में स्थित है। हैंडमेड चीजों की खरीदारी। रात्रि रोकान जयपुर में। डे सेवन रणथंभौर के sightseeing. जयपुर से रणथंभौर के लिए प्रस्थान। रणथंभौर नेशनल पार्क राजस्थान, उत्तर भारत में सवाई माधोपुर शहर के पास एक विशाल वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है। यह एक पूर्व शाही शिकारगाह और बाघों का घर है। रणथंभौर किला सवाई माधोपुर शहर के पास रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान के भीतर स्थित है। यह पार्क जयपुर के महाराजाओं का पूर्व शिकारगाह रहा है। त्रिनेत्र गणेश मंदिर भारत के सबसे पुराने मंदिरों में से एक है, जिसे लाल करौली पत्थर से बनाया गया है। यह रणथंभौर किले के परिसर के अंदर स्थित है। रात्रि रोकान रणथंभौर में। घर वापस। JTC holidays private limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।